हेलो दोस्तों, वेलकम है आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel make design by Roushan पे। तो ये हमारा photoshop का क्लास नंबर थर्टीन है। आज की क्लास में हम लेयर्स के बारे में सीखेंगे कि आखिर कैसे हम photoshop में लेयर्स को कंट्रोल करते हैं, क्योंकि आप लोगों को पता होगा फ्रेंड्स कि यदि हम photoshop में लेयर को भूलेंगे ना तो फिर photoshop हमको भूल जाएगा, यानी कि photoshop में लेयर्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इसलिए मैंने सोचा कि सबसे पहले आप लोगों को लेयर्स के बारे में पूरा क्लियर तरीके से बता दिया जाए। तो चलिए देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसे समझने के लिए मैंने यहाँ पे एक इमेज ओपन करके रखा हुआ है। अब हमें सबसे पहले यहाँ पे लेयर्स के पैनल को ओपन करना होगा। तो उसके लिए फ्रेंड्स हमें सिंपल विंडो के मेन्यू में जाना है एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको लिखा हुआ रहा होगा लेयर्स, जिसका मेरा शॉर्टकट क्या है एफ सेवन। तो हमें सिंपल इसके ऊपर क्लिक करना है एंड क्लिक करके हम यहाँ पे यूं लेयर के पैनल को ओपन कर सकते हैं। मेरा एक तरीका और है, यदि आप photoshop को जब फर्स्ट फर्स्ट बार ओपन कीजिएगा ना तो आपको यहीं पे लेयर्स का पैनल नजर आएगा। तो चलिए मैं इसे रीसेट करके दिखा दे रहा हूँ। तो हमें सिंपल यहाँ पे जाना है और मैं यहाँ से यूँ अपने वर्क स्पेस को रीसेट कर रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं कि मैंने जैसे ही वर्क स्पेस को रीसेट किया तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरा लेयर्स का पैनल ओपन हो चुका है। तो दो तरीका है फ्रेंड्स, आप जहां से भी ओपन कर सकते हैं। अगर आप अपने वर्क स्पेस को रीसेट करना चाहें तो रीसेट करके भी इस पैनल को ओपन कर सकते हैं, या फिर सिंपल विंडो के मेन्यू में जाके सिंपल लेयर के ऊपर क्लिक करके आप इस पैनल को ओपन कर सकते हैं। तो आज का जो हमारा क्लास है पूरा का पूरा ये पैनल है, यानी इसी पैनल का आज मेरा क्लास है और इसी पैनल को हमें समझना है बहुत ही डिटेल तरीके से कि आखिर कहाँ पे मेरा क्या है एंड किससे मेरा क्या होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरा आपको एक लेयर नज़र आ रहा होगा, जस्ट मेरा ये वही वाला लेयर है जो आपको यहाँ पे ये इमेज नज़र आ रहा है, इसी का यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरा ये लेयर के रूप में यहाँ पे ये मेरा नज़र आ रहा है। तो अभी आप देख सकते हैं कि ये मेरा इमेज मूव नहीं हो रहा है। आ, मैं जैसे ही इसको क्लिक करके ड्रैग करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये कुछ लंबा लिफाफा लिखा हुआ आ रहा है। तो सिंपल समझिए फ्रेंड्स कि ये लेयर मेरा मूव क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि ये मेरा अभी बैकग्राउंड लेयर है और बैकग्राउंड लेयर को हम मूव नहीं कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको इसको नॉर्मल लेयर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए ये वही लिखा हुआ आ रहा है कि क्या आप अपने इस लेयर को नॉर्मल लेयर में कन्वर्ट करना चाहते हैं। तो अगर कन्वर्ट कर, कर दीजिएगा फ्रेंड्स तो हमें सिंपल, जिसकी मैं यहाँ पे क्लिक कर दे रहा हूँ, तो जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक कर रहा हूँ तो आप देख सकते हैं कि मेरा जो लेयर है वो मूव मतलब मूव होना स्टार्ट हो चुका है। तो एक तो तरीका ये है कि आप अपने लेयर को नॉर्मल लेयर में कन्वर्ट कर दीजिए, या फिर हमें सिंपल अगर इसे मूव करना हो ना तो हमें सिंपल कुछ भी नहीं करना है। ये जो आपको लॉक नजर आ रहा है ना, इसके लॉक के ऊपर हमें सिंपल क्लिक कर देना है। देखिए आपको एक हैंड इंडिकेटर आ रहा होगा, हैंड आपको फील हो रहा होगा कि ये देखिए चाबी से इस, इस लॉक को ये खोलने वाला है। तो हमें सिंपल इस हैंड को ले जाके इसके ऊपर यूं क्लिक कर देना है। मैं जैसे ही क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि मेरा जो लेयर है वो अनलॉक हो चुका है। अब आप इस लेयर को बहुत ही ईजी तरीके से मूव कर सकते हैं, आपको मूव करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा।
नेक्स्ट हमारा यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लिखा हुआ रहा होगा डिलीट का बटन, जो भी इनेबल नहीं है तो photoshop का ये मेरा एक सेटिंग है फ्रेंड्स कि अगर आपका यहाँ पे एक लेयर होगा तो आप उस लेयर को डिलीट नहीं कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको यहाँ पे मल्टीपल लेयर लाना पड़ेगा या फिर एक या एक से अधिक लेयर को लाना पड़ेगा। तो इसके लिए चलिए मैं सिंपल यहाँ पे प्लस के ऊपर क्लिक करके मैं यहाँ पे यूँ एक लेयर ले ले रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं कि मैंने जैसे ही प्लस के ऊपर क्लिक किया तो मेरा यहाँ पे एक लेयर आ चुका है। लेयर का काम क्या है फ्रेंड्स, ये मैंने आप लोगों को पिछले वीडियो में बहुत ही डिटेल तरीके से बता चुका है। मूव टूल का आ, वो मेरा क्लास था फ्रेंड्स, मैं लिंक यहाँ पे दे दूंगा, आ, आप डायरेक्ट उस लिंक के ऊपर क्लिक करके उस वीडियो को एक्सेस कर सकते हैं। एंड उस वीडियो में मैंने लेयर्स के बारे में बहुत ही डिटेल तरीके से समझाया था कि आखिर क्यों हम लेयर लेते हैं, लेयर लेने का फ़ायदा क्या है। आज का जो हमारा क्लास है वो हमारा सिर्फ इस पैनल के ऊपर होने वाला है। तो हमें कुछ भी नहीं करना फ्रेंड्स, सिंपल इस प्लस के ऊपर क्लिक करके यहाँ पे एक न्यू लेयर ले लेना है। एंड सिंपल ये मेरा ब्रश है एंड ब्रश का साइज अगर इंक्रीज करना हो तो स्क्वायर ब्रैकेट से आप ब्रश के साइज को इंक्रीज कर सकते हैं, लेफ्ट राइट वाला स्क्वायर ब्रैकेट आपको यहाँ पे लिखा हुआ इंडिकेटर में नजर आ रहा होगा। तो सिंपल मैंने ब्रश का साइज इंक्रीज कर दिया एंड यहाँ से जब मैं यूँ फेरता हूँ तो आप देख सकते हैं कि ये मेरा एक अलग लेयर पे है। आ, ये देख सकते हैं कि मेरा ये अलग लेयर पे है। आप इसके आई के ऊपर क्लिक करके इस लेयर को हाइड और अनहाइड कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे मैं आई के ऊपर क्लिक करता हूँ तो वो लेयर मेरा हाइड हो चुका है और जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो वो मेरा आ, फिर से आ, शो हो रहा है। आ, यदि आपको इस लेयर को डिलीट करना हो तो हमें सिंपल इस लेयर को सिलेक्ट करना है और यहाँ पे डिलीट के ऊपर क्लिक करना है। आपको ये डस्टबिन नजर आ रहा होगा, सिंपल इसके ऊपर क्लिक करना है। तो जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि ये यहाँ पे एक आपका पैनल ओपन हो चुका है। ये आपसे पूछ रहा है कि क्या आप इस लेयर को डिलीट करना चाह रहे हैं, तो यदि आप येस कीजिएगा फ्रेंड्स तो आपका ये लेयर को डिलीट कर देगा। तो मैं हमें सिंपल यहाँ पे येस के ऊपर क्लिक करना है तो आप देख सकते हैं कि मेरा लेयर जो है वो डिलीट हो चुका है। डिलीट करने का एक तरीका और है फ्रेंड्स, जरूरी नहीं कि हमें बार बार लेयर को सिलेक्ट करना है एंड डिलीट के ऊपर क्लिक करना है। आप सिंपल कीबोर्ड से बैक स्पेस या फिर डिलीट भी प्रेस करके इस लेयर को डिलीट कर सकते हैं, या फिर इस लेयर को पकड़ के इस डस्टबिन के ऊपर ड्रॉप करके भी आप इस लेयर को डिलीट कर सकते हैं। तो I hope आपको डिलीट का बटन समझ में आ गया होगा कि ये लेयर में जो आपको ये डिलीट का एक नजर आ रहा है, इसके हेल्प से सिंपल हम किसी भी लेयर को डिलीट कर सकते हैं। तो मैं सिंपल यहाँ पे इस लेयर को यूं डिलीट कर दे रहा हूँ। नेक्स्ट हमारा ये प्लस का आइकन, इससे सिंपल हम देख सकते हैं लिखा हुआ होगा क्रिएट अ न्यू लेयर, तो इसके हेल्प से हम एक न्यू लेयर बना सकते हैं। नेक्स्ट हमारा है क्रिएट अ न्यू ग्रुप। तो चलिए इसे भी समझते हैं फ्रेंड्स। तो आ, इसके हेल्प से हम मल्टीपल लेयर को एक ग्रुप में रख सकते हैं। ये मेरा बहुत ही यूजफुल है। जब आप photoshop में एडवांस तरीके से वर्क कीजिएगा फ्रेंड्स तो आपका बहुत लेयर क्रिएट होने वाला है, तो आप कंफ्यूज हो जाइएगा कि आखिर किस लेयर में मेरा क्या है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं कि सभी लेयर का एक ग्रुप बना लेते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल हम किसी भी ब्लैक एंड व्हाइट इमेज को कलर कर रहे हैं, तो जो मेरा कलर वाला जो लेयर रहेगा ना उसको हम एक कलर के नाम से हम एक अलग ग्रुप में से मतलब सेव कर देंगे, और जो मेरा नीचे वाला जो मेरा ओरिजिनल लेयर रहेगा उसको हम ग्रुप से बाहर रखेंगे। तो इससे मेरा पता चलेगा फ्रेंड्स कि ऊपर वाला जो मेरा लेयर है वो मेरा कलर वाला लेयर है, तो सिंपल उसको हाइड अनहाइड करके आप शो कर सकते हैं, या फिर बहुत ही ईजी तरीके से उसको सर्च करके आप खोज सकते हैं। तो इसलिए हम ग्रुप को यहाँ पे बनाते हैं। तो चलिए मैं आपको कुछ ग्रुप बना के यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ। तो हमें सिंपल प्लस के ऊपर क्लिक करना है एंड ये हमारा आप देख सकते हैं कि ब्रश लिया हुआ है एंड इससे चलिए मैं एक यहाँ पे यूँ सर्कल बना दे रहा हूँ एंड नेक्स्ट हम एक और यहाँ पे ले ले रहे हैं फ्रेंड्स एंड यहाँ पे मैं यू एल बना दे रहा हूँ एंड फिर से नेक्स्ट यहाँ पे मैं एम बना दे रहा हूँ एंड फिर से एक नेक्स्ट लेयर लेके यहाँ पे मैं डी बना दे रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरा सभी जो लेटर है वो अलग-अलग लेयर पे यहाँ पे मौजूद है। आप देख सकते हैं सिंपल आप इसे यूं नीचे यूं ड्रैग करके आप यहाँ पे आप फुल्ली एक एक लेयर को यूं देख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि ये मेरा ओ अलग लेयर पे है, डी भी मेरा अलग लेयर पे है, एल भी मेरा अलग लेयर पे है और एम भी मेरा अलग लेयर पे है। और यहाँ पे आपको सभी का अलग अलग लेयर नजर आ रहा होगा। अब हमें क्या करना है, इन सभी लेयर को एक ग्रुप में कन्वर्ट कर देना है। तो इसके लिए फ्रेंड्स हमें सबसे पहले ऊपर वाले लेयर पे क्लिक करना है, यानी लेयर फोर पे जो सबसे टॉप में है, एंड शिफ्ट के साथ हमें नीचे वाले लेयर पे क्लिक करना करना है। तो इससे हो क्या रहा है ना कि आप जिस लेयर के ऊपर क्लिक करें, जैसे कि फर्स्ट में मैंने ऊपर वाले लेयर पे क्लिक किया एंड शिफ्ट के साथ मैंने नीचे वाला लेयर पे क्लिक किया, तो उसका बीच में जितना भी लेयर रहेगा ना वो ऑटोमेटिक मेरा सिलेक्ट हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक किया और शिफ्ट के साथ मैं यहाँ पे सिंपल लेयर वन के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ। तो जैसे मैं लेयर वन के ऊपर क्लिक करता हूँ ना तो आप देख सकते हैं इसके, इसके बीच में आपका जितना भी लेयर रहेगा ना वो सभी का सभी लेयर आपका ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएगा। और यदि आपको अल्टरनेट लेयर को सेलेक्ट करना हो तो आप कंट्रोल के हेल्प से कर सकते हैं। जैसे कि हमें एक साथ सभी को नहीं करना था, जैसे कि हमको सबसे पहले लेयर फोर को करना है, लेयर टू को करना है उसके बाद, और फिर से उसके बाद हमको लेयर वन को करना है, यानी कि लेयर थ्री को हमको सेलेक्ट नहीं करना है। तो आप कंट्रोल के साथ कर सकते हैं। जैसे कि हमें सिंपल कंट्रोल प्रेस करना है, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने कंट्रोल प्रेस किया हुआ है एंड जिस लेयर के ऊपर आप क्लिक करते जाइएगा वो वो लेयर हमारा आप देख सकते हैं कि यहाँ पे वो मेरा सिलेक्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। तो दोनों तरीका आप यूज कर सकते हैं, या तो आप कंट्रोल के साथ कर सकते हैं या फिर आप शिफ्ट के हेल्प से कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे यूं शिफ्ट के हेल्प से यहाँ पे इन सभी लेयर को यूं सिलेक्ट कर ले रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं कि मेरा सभी लेयर सेलेक्ट हो चुका है। इसके बाद फ्रेंड्स हमें कुछ भी नहीं करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लिखा हुआ रहा होगा वही क्रिएट अ न्यू ग्रुप, इसके ऊपर क्लिक करना है। मैं जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि उन सभी लेयर का मेरा यहाँ पे ग्रुप बन गया। एंड जब इस एरो के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि वो सभी लेयर मेरा इस ग्रुप के अंदर यहाँ पे यूं मौजूद है। एंड इस एरो को मैं जब दोबारा यूं क्लिक कर देता हूं तो आप देख सकते हैं कि वो सभी मेरा उसके अंदर जा चुका है। ग्रुप सिंपल समझिए फ्रेंड्स, इलस्ट्रेटर में जब हम ग्रुप करते हैं ना तो क्या होता है ना कि सभी एक साथ मूव होता है, बट यहाँ पे ऐसा नहीं हो रहा है। ये देखिए अभी अभी अलग अलग मूव हो रहा है, तो आप कंफ्यूज मत होइए, मैं यहाँ पे इलस्ट्रेटर का बात कर रहा हूँ। तो सिंपल समझिए कि ये ग्रुप मेरा ये मर्ज नहीं हुआ है। इलस्ट्रेटर में सिंपल समझिए जब हम ग्रुप करते हैं ना तो वहाँ पे एक्चुअल में लेयर मर्ज हो जाता है, मर्ज भी नहीं होता है, मतलब कुछ इसी टाइप से वहाँ पे मेरा हो जाता है मर्ज के टाइप से। बट यहाँ पे मेरा ग्रुप हो जा रहा है। सिंपल समझिए कि एक मेरा टॉफ़ी का बॉक्स है, डब्बा है और उस डब्बा में हम बहुत सारा टॉफ़ी को रख दिए और अगर डब्बा को हम बंद कर देंगे ना तो क्या होगा ना कि वो सभी टॉफ़ी उस डब्बा के अंदर मेरा मौजूद रहेगा। लेकिन सभी टॉफ़ी को तो आपस में हम मूव कर सकते हैं ना डब्बा के अंदर घुस के। तो कुछ इस टाइप से समझ सकते हैं कि इस ग्रुप के अंदर मान लेते हैं कि ये जो ग्रुप है वो टॉफ़ी का डब्बा हो गया एंड उस डब्बा के अंदर आपका अलग-अलग यहाँ पे ये टॉफ़ी मेरा मौजूद है। तो आप किसी भी टॉफ़ी को अलग-अलग यूं मूव भी कर सकते हैं, आप डब्बा के अंदर जाके किसी भी टॉफ़ी को मूव कर सकते हैं। हाँ, लेकिन अगर हम डब्बा को समंदर में फेंक देंगे ना तो आपका पूरा का पूरा टॉफ़ी मतलब चला जाएगा। ठीक उसी प्रकार अगर इस डब्बा को यानी कि इस ग्रुप को अगर हम डिलीट कर देंगे ना, आपका पूरा का पूरा जो उस ग्रुप के अंदर लेयर मौजूद रहेगा ना वो सारा का सारा लेयर आपका डिलीट हो जाएगा। तो आई होप फ्रेंड्स कि आपको ग्रुप समझ में आ रहा होगा। आ, मैं बहुत ही डिटेल तरीके से आप लोग को समझाने का कोशिश कर रहा हूँ। इसके बावजूद भी अगर किसी को भी कंफ्यूजन हो तो आप मुझे comment बॉक्स में comment कर सकते हैं, मैं ज़रूर रिप्लाई करूंगा। तो आई होप आप लोगों को ग्रुप समझ में आ गया होगा। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। तो सिंपल मैं इस ग्रुप को यहाँ से यूं डिलीट कर दे रहा हूँ। नेक्स्ट हमारा आता है एडजस्टमेंट लेयर। तो ये हमारा एडवांस का टॉपिक है फ्रेंड्स, इसको मैं आपको आगे आने वाले क्लासेस में बताऊंगा। एंड मास्क भी मेरा एडवांस का ही टॉपिक है फ्रेंड्स। और ये जो आपको नजर आ रहा होगा एड लेयर स्टाइल, ये तीनों मेरा एडवांस का ही टॉपिक है। तो आ, मैं एडवांस क्लासेस में इन तीनों को क्लियर करूंगा। एंड नेक्स्ट जो आपको यहाँ पे नजर आ रहा होगा फ्रेंड्स, ये दरअसल मेरा लिंक लिंक लेयर है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ रहा होगा लिंक लेयर। तो इसे समझने के लिए मैं यहाँ पे कुछ इमेज को इंपोर्ट कर रहा हूँ। तो फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे सिंपल फाइल के मेन्यू में हमें जाना है एंड यहाँ पे प्लेस एंड एम्बेड के ऊपर हमें क्लिक करना है। एंड यहाँ से मैं इस इमेज को ओपन कर ले रहा हूँ फ्रेंड्स एंड सिंपल इसे प्लेस के ऊपर क्लिक करके मैं इसे यूँ मतलब यहाँ पे प्लेस कर ले रहा हूँ। एंड सिंपल इसके साइज को यूँ मैं छोटा कर दे रहा हूँ। एंड यहाँ से फ्रेंड्स मैं एक और लेयर ले रहा हूँ, सिंपल लेयर के पैनल में जाके यहाँ से मैं एक और लेयर ले रहा हूँ एंड इसके ऊपर मैं यूं एक ड्राइंग बना दे रहा हूँ एंड एक और लेयर ले रहा हूँ फ्रेंड्स और मैं यूं कुछ ड्राइंग बना दे रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं कि ये इमेज मेरा अलग लेयर पे है, ये वाला डिजाइन मेरा अलग लेयर पे है और ये भी मेरा एक अलग लेयर पे है। तो अभी यदि मैं सभी को ग्रुप कर देता हूँ, जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं फिर से सबको देखिए यूँ ग्रुप कर दे रहा हूँ एंड सिंपल ग्रुप के ऊपर क्लिक करके आप देख सकते हैं कि मेरा ये ग्रुप हो गया है। एंड जब इसे मैं मूव करता हूँ फ्रेंड्स तो अभी भी ये मेरा अलग अलग ही मूव हो रहा है। आप देख सकते हैं कि ये मेरा तीनों अलग अलग मूव हो रहा है। तो अभी मैंने बताया कि ये मेरा मर्ज नहीं हो रहा है, ये मेरा एक ग्रुप में समझिए डब्बा के अंदर सभी टॉफ़ी को हम रख दिए तो टॉफ़ीज़ को तो अलग अलग हम मूव कर सकते हैं ना। तो यहाँ पे ये वही हो रहा है, बट हमें क्या करना है ना, इन सभी लेयर को एक साथ मूव करना है। यानी कि हम एक प्रकार से बोल सकते हैं कि हमें मर्ज कर देना है, बट मैं यहाँ पे मर्ज नहीं कर रहा हूँ फ्रेंड्स। मर्ज मेरा एक अलग टॉपिक हो गया। अब मर्ज करने के बाद आप लेयर को फिर तोड़ नहीं सकते हैं, बट लिंक सिलेक्शन से समझिए ये मेरा मर्ज का ही काम करता है, बट इसको आप जब चाहें तब तोड़ सकते हैं और जब चाहें तब आप इसको मर्ज कर सकते हैं। तो आप मर्ज से बेटर लिंक लेयर का यूज कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो चलिए समझते हैं कि आखिर इसका यूज हम कैसे करेंगे। तो हमें सिंपल इस लेयर के ऊपर क्लिक करना है एंड जिन जिन लेयर को आपको आ, मतलब लिंक करना है उन सभी लेयर को सिलेक्ट कर लेना है। तो शिफ्ट के साथ मैं इन तीनों लेयर को यूं सिलेक्ट कर ले रहा हूं एंड जैसे ही मैं इन तीनों लेयर को सिलेक्ट करता हूं फ्रेंड्स तो आप देख सकते हैं कि ये मेरा इनेबल हो गया। पहले आप देख सकते हैं कि ये मेरा इनेबल नहीं था, लेकिन जैसे ही मैं शिफ्ट के साथ इसे यूं सिलेक्ट करता हूं ना तो आप देख सकते हैं कि ये मेरा इनेबल हो गया। हमें कुछ भी नहीं करना है, इसके ऊपर क्लिक कर देना। मैं जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करता हूं ना तो ये सभी लेयर हमारा लिंक हो जाता है। तो मजे की बात ये फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि अगर मैं एक भी लेयर को मूव कर रहा हूं ना तो वो तीनों मेरा एक साथ मूव हो रहा है। आप देख सकते हैं किसी को भी मूव कीजिएगा तो वो तीनों मेरा एक साथ मूव हो रहा है, यानी ये तीनों एक प्रकार से मर्ज का काम कर रहा है कि आपस में ये तीनों मेरा मिल गया। बट ये मर्ज नहीं हुआ है। मैं फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ कि ये मेरा मर्ज नहीं हुआ है। मर्ज मेरा एक अलग टॉपिक है। यदि आप लेयर को मर्ज कर दीजिएगा, फॉर एग्जाम्पल चलिए मैं आप लोग को मर्ज करके दिखाता हूँ फ्रेंड्स। यदि आप किसी भी लेयर को मर्ज कर दीजिएगा तो चलिए मैं इसको भी यू लिंक से हटा दे रहा हूँ एंड सिंपल इन तीनों लेयर को यू फ्रेंड्स सेलेक्ट करके राइट क्लिक करके आप यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ रहा होगा मर्ज लेयर। मैंने क्या किया फ्रेंड्स, मैंने कुछ भी नहीं किया, लेयर को सिलेक्ट करके लेयर के ऊपर राइट क्लिक किया एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लिखा हुआ होगा मर्ज लेयर। मैं जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करता हूँ फ्रेंड्स तो आप देख सकते हैं कि ये भी वही काम कर रहा है, बट ये मर्ज हो गया। अब ये अलग अलग आप इसको तोड़ नहीं सकते हैं, ये मेरा एक लेयर में कन्वर्ट हो गया। आप यहाँ पे लेयर भी देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैं कंट्रोल जेड करके दिखा दे रहा हूँ। मैं शिफ्ट फिर से मैं शिफ्ट के हेल्प से यहाँ पे यूँ मतलब सेलेक्ट करके राइट क्लिक करके आप देख सकते हैं कि अभी मेरा यहाँ पे तीन लेयर है, लेकिन जैसे ही मैं मर्ज करता हूँ ना तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरा एक सिंगल लेयर में ये मेरा कन्वर्ट हो चुका है। आ, लेकिन यदि मैं लिंक करता हूं फ्रेंड्स तो आप देख सकते हैं कि मेरा लेयर मौजूद है, यानी लेयर मेरा डिलीट नहीं हो रहा है। तो इसलिए आप मर्ज से बेटर आप लिंक का यूज कर सकते हैं फ्रेंड्स। यदि आप मर्ज कीजिएगा तो आपका लेयर डिलीट हो जाता है, यानी सिंपल आ, सभी लेयर मिल के एक आपका सिंगल लेयर में कन्वर्ट कर देता है मर्ज, बट लिंक सिलेक्शन ऐसा नहीं करता है। आप जब चाहें तब आप इसको लिंक कर सकते हैं और जब चाहें तब आप इसको फिर से अलग अलग यूँ तोड़ सकते हैं। तो आई होप फ्रेंड्स कि आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। तो चूंकि ये वीडियो बहुत लंबा हो रहा है फ्रेंड्स, तो मैं सोच रहा हूँ कि इस वीडियो को मैं यहीं तक रहने देता हूँ एंड हमारा ये जो लेयर का पैनल है वो खत्म नहीं हुआ है फ्रेंड्स, आ, इसका मेरा अगला पार्ट आएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में लेयर के क्लास नंबर टू में। तो यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें एंड जल्दी से जल्दी अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कीजिए फ्रेंड्स, ताकि वो भी जल्दी से जल्दी इस photoshop को सीख सकें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.